हेलो एब्रिवन कैसो आप सब आई होप यू और वेल सब अच्छे होंगे बढ़िया होंगे घर फे सेफ होंगे तो दोस्तों आज हम देखने वाले हैं टाइपस आफ कारवन इन्या कारवन चेन तो कारवन चेन में जो कारवन के टाइपस होते हैं वो कौन कौन से होते हैं वो कोई कारवन या तो किसी दूसरे कारवन के साथ अटेच ना हो ठिक या तो वो केवल एक कारवन के साथ अटेच हो उसको हम कहते हैं प्राइमरी कारवन देखो जैसे यह CS3 है को को क X4 थो यह भी प्राइमरी कारवन हैं और या तो देखो के सी-स थ्री और यह CS3 और तो देखो यहाँ पर यह कारवन भी क्या है प्राइमरी है k Col एक ही कार्वन से यह जुड़ा हूँ है और यह कारवन भी प्राइमरी है क्योंकि वो केवल एक ही से जुड़ा है ठीक है तो यह हो गया primary carbon उसके बाद secondary carbon क्या होता है कोई carbon जब दो carbon से जुड़ा होता है उसे को हम क्या कहते है secondary कहते है जैसे कि यह हो गया CS3 CS2 और यह CS3 ओके तो यह तो primary हो गया एक ही carbon से जुड़ा है यह भी primary हो गया बट यह क्या हो गया secondary दो carbon से जुड़ा हो एक यह और दूसरा यह ठीक है यह भी समझ में आई गया होगा उसके बाद हम देखते हैं टर्सरी टर्सरी का मतलब तीन हो गया कोई carbon अगर तीन carbon से जुड़ा है तो उसको हम बोलेंगे टर्सरी कार्बन ओके देखो जैसे की CS3 CH CS3 और यह CH3 ठीक है यह हाँ चलो यह primary है एक कार्बन से जुड़ा है यह भी primary है एक कार्बन से जुड़ा है और यह भी primary है एक कार्बन से जुड़ा है बट यह क्या हो गया टर्सरी हो गया तीन कार्बन से यह जुड़ा है एक एक ए और एक ए ठीक तो यह हो गया टर्सरी कार्बन उसके बाद क्वार्टर नरी क्वार्टर मतलब क्या होता है फोर ठीक है तो ऐसा कार्वन जो चार कार्वन से जुड़ा हुआ हो ठीक है जैसे कि यह देखो प्राइमरी कार्वन हो गया अब देखो एक मिक्स देख लेता है जैसे प्राइमरी कार्वन एक ही कार्वन से जुड़ा है ठीक है अब यह क्या है सेकंडरी एक इससे जुड़ा है और एक इससे जुड़ा है ठीक है यह क्या है टर्सरी कार्वन है है न इससे जुड़ा है इससे जुड़ा है और इससे जुड़ा है तीन से जुड़ा है यह क्या है प्राइमरी कार्वन है केवल इससे जुड़ा है ठीक और अब ये लास्ट केवल एकी से जुड़ा हुआ है और ये भी क्या हो गया प्राइमरी है केवल एकी से जुड़ा हुआ है ठीक तो आगे अच्छे समझ में तो ठीक है थेंक्यू